Hello my dear friends, a very warm welcome to current affairs cut short. दोस्तों आज का जो आपके सामने प्रीलिम्स ओरिएंटेड क्वेश्चन है that is consider the following statements. Please ध्यान रखिए कि आपको इसको अटेम्प्ट करना है यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में और कोशिश कीजिए कि आप इसका आंसर जरूर दें। तो पहला क्वेश्चन है, Crew 2 mission is the first SpaceX mission to transport JAXA and ESA astronauts to ISS, that is also called ISS. क्या कहलाता है? ISS, ठीक है। Tissue chips experiment are being carried out at ISS to learn how microbots bots can function in gravity. तो दोस्तों आपको बताना है इन दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा करेक्ट है, और यही सवाल आपको एक झलक भी देता है कि आज का हमारा टॉपिक क्या होने वाला है। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है डिस्कशन का, that is Crew 2 mission. तो दोस्तों Crew 2 Mission की अगर बात करें तो सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट समझिए। कॉन्टेक्स्ट क्या है कि चार Astronauts को, कितने? चार Astronauts को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के लिए भेजा जा रहा है फ्रॉम फ्लोरिडा। फ्लोरिडा से इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की तरफ भेजा जाएगा। अब ये जो Crew 2 Mission है ये कौन कर रहा है, कौन कंडक्ट करवा रहा है? तो दोस्तों ध्यान रखना, it is a program which is result of collaboration between NASA and SpaceX. ध्यान रखना नासा और स्पेसएक्स के बीच का कोलैबोरेशन है और इसके अंदर कॉमर्शियल क्रू प्रोग्राम को हैंडल किया जा रहा है, ठीक है। It is a part of collaboration between NASA and SpaceX under commercial crew program. अब कॉमर्शियल क्रू प्रोग्राम का मतलब क्या है दोस्तों? देखो नासा के पास एक टाइम पे एबिलिटी थी कि Humans को स्पेस में भेज सकता है, बट स्लोली स्लोली वो रशियन के ऊपर डिपेंड करने लग गए, ठीक है, जो कॉस्मोस है, जो रशिया की एजेंसी है उसके ऊपर डिपेंड करने लग गए। तो इन्होंने अपनी जो ह्यूमन स्पेस फ्लाइट जो लॉन्च कैपेबिलिटी थी उसको खो दिया। इसके कारण आज की डेट में इनके पास कोई भी ऐसा खुद का स्पेसक्राफ्ट नहीं था जो कि ह्यूमन को ऊपर भेज सके। इस मामले में स्पेसएक्स आगे आया, है ना, और स्पेसएक्स ने अभी अभी रिसेंटली फर्स्ट Crew 1 experiment किया था। जैसे अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, Crew 2 Mission पढ़ रहे हैं, राइट। तो इसके पहले जो ना, आ, आपका स्पेसएक्स है इसने Crew 1 Mission कंडक्ट किया हुआ है, ठीक है। Crew 1 Mission already SpaceX ने कंडक्ट किया हुआ है, ठीक है। तो एक Crew 2 Mission है जो कि स्पेसएक्स एक प्राइवेट कंपनी कर रही है, और नासा इस मिशन के लिए जस्ट लाइक जैसे हम फ्लाइट के लिए पे करते हैं वैसे ही स्पेसएक्स को पे भी करेगी, ठीक है। तो देखो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, make access to space easier in terms of its cost so that cargo and crew can easily be transported to and from the ISS. क्या मतलब इसका कि बेसिकली ISS पे जाने के लिए, ISS क्या है, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन। दोस्तों ध्यान रखना इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, ठीक है। और ये कहाँ होता है दोस्तों, ये होता है लियो में, ठीक है, लो अर्थ ऑर्बिट में घूम रहा है। एक बेसिकली इंटरनेशनल कोलैबोरेशन है जहां पे सभी देशों के Astronauts जाकर के रह सकते हैं, वहां microgravity में अपने रिसर्च कंडक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और इसी के कारण आप देखो तो अभी चाइना जो है अपना खुद का स्पेस स्टेशन लॉन्च करने की बात कर रहा है। They are not relying solely on ISS, ठीक है।
Through this program NASA plans to lower its cost. पहली चीज तो देखो नासा क्या कर, सोच रही है कि इसके थ्रू हमारा कॉस्ट लोअर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हम बहुत सारे कॉमर्शियल पार्टनर्स को ड्रॉ इन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल बोइंग हो गया, स्पेस एक्स हो गया, ठीक है। इसके अलावा ध्यान रखना कि प्राइवेट कंपनीज जो है इनको भी इंसेंटिव मिलता है कि भाई ये जितना जितना हो सके डिजाइन और बिल्ड करें। हमारे यहाँ गवर्नमेंट जो है, जैसे आप देखिए ISRO, it is a sole body, major body जो कि रिसर्च आर एन डी कर रही है प्राइवेट स्पेस टेक्नोलॉजीज में। गवर्नमेंट की दोस्तों हमेशा से लिमिटेशन कुछ ना कुछ रहती ही रहती है फंड्स के मामले में स्पेसिफिकली, क्योंकि गवर्नमेंट का काम बहुत सारा है, बहुत वाइड स्प्रेड है। उनको पुअर्स को देखना है, सबके थाली में खाना ही पहुंचाना है, सभी बच्चों को पढ़ाना भी है, तो इस तरह से कई जगह पे उनकी और भी जिम्मेदारियां होती हैं, तो वो कई बार ISRO को उस लेवल पे फंड नहीं कर सकती जिस लेवल पे चाहिए होता है। तो ये काम प्राइवेट इंस्टीट्यूशन ज़्यादा बेटर तरीके से कर सकते हैं, और इसीलिए हम लोग भी कई तरह के छोटे-छोटे टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र बॉडीज़ बनवा रहे हैं, जैसे एंट्रिक्स हो गया, एन एस I L हो गया, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्या करेंगे, ISRO से टेक्नोलॉजी लेंगे और छोटे-छोटे जो प्राइवेट सेक्टर्स हैं, प्राइवेट वेंचर्स हैं, इनको हेल्प करेंगे ताकि ये भी स्पेस प्रोग्राम्स को रन कर सकें, ठीक है। और इसी से related humans in space policy भी हमने निकाली है, प्लीज़ ध्यान रखिएगा, Humans in Space Policy भी हमने निकाली है। इसके लिए मैं आपको वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, please go and watch that policy, ठीक है। अगर आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देखिए, अगर देखी हुई है तो बहुत अच्छी बात है। चलिए अब देखो इसके कंपनीज को क्या मिलेगा, किस सेक्टर में इन्वेस्ट करेंगे जो प्राइवेट कंपनीज है। Design and build the commercial orbital transport services, C O T S, ठीक है, कॉमर्शियल ऑर्बिटल ट्रांसपोर्ट सर्विसेज मतलब कि ऑर्बिट में कॉमर्शियली उसको ट्रांसपोर्ट करके उसके सर्विस देना, ठीक है। तो NASA's commercial crew program is partnership between NASA and private industry to carry astronauts to and from from the I S S. I hope आपको समझ में आ रहा है एक चीज। चलिए अब Crew-2 Mission की बात करें तो ध्यान रखना दोस्तों, ये SpaceX CrewDragon का सेकेंड मिशन होगा, ठीक है। Overall second crew rotation mission होगा। क्रू रोटेशन का मतलब क्या है, देखो क्रू होता है बेसिकली ऐसे पर्सन जो कि उस किसी चीज को हैंडल कर रहे हो, किसी शिप को हैंडल कर रहे हो, ठीक है। क्रू रोटेशन मतलब कि देखो कोई भी पर्सन है वो स्पेस में बहुत लंबे टाइम तक नहीं रह सकता। क्यों नहीं रह सकता? क्योंकि microgravity के कारण जो बॉडी की फिजियोलॉजी है उसमें बहुत सारे चेंजेस आते हैं, बहुत सारी डिफिकल्टी आती है। तो हर कुछ दिनों के बाद एक नया क्रू भेजा जाता है जो कि उस क्रू को रिप्लेस करके वापस भेज देता है। समझ आई बात? ये क्रू जाके वहां बैठेगा, रिसर्च को आगे बढ़ाएगा और जो वहां पे क्रू रह रहा है वो वापस आ जाएगा धरती पे, ठीक है। तो पहला जो था ध्यान रखना Crew-1 Mission जिसे हम कहते हैं, ठीक है। तो Crew-1 Mission purely NASA के साइंटिस्ट वहां पे ऊपर भेजे गए थे। ध्यान रखना Crew-1 Mission में नासा के Astronauts भेजे गए थे। Crew-2 Mission में पहली बार स्पेस एक्स इंटरनेशनल कोलैबोरेशन कर रहा है। इसका मतलब क्या है कि चार जो एस्ट्रोनॉट भेजेगा उसमें से दो JAXA एंड ESA के होंगे, मतलब एक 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 आ जाएगा, एक JAXA का एक ESA का, ठीक है। और इसके अलावा दो नासा के तो रहेंगे ही रहेंगे, ध्यान रखना। इसमें कितने हैं, एक JAXA का है, एक ESA का है और दो नासा के पर्सन्स हैं, ठीक है। तो Crew-2 Mission is the first international partnership, ठीक है, first international project with SpaceX. SpaceX का जो क्रू कैरिंग लॉन्चर होगा that will be called your CrewDragon। ध्यान रखना उसका नाम क्या है, CrewDragon है।
ठीक है, जैसे चाइनीज ड्रैगन पे कैरी करवाते हैं ना चीज़ों को, तो वैसे ही आपका CrewDragon इन्होंने बना लिया है। अब देखो इसमें चार एस्ट्रोनॉट में से दो तो नासा के होंगे, मैंने पहले बता दिया, और एक जापानीज JAXA का होगा और दूसरा आपका ESA का होगा। Crew 2 astronauts will join the member of expedition 65। दोस्तों ध्यान रखना, ये नासा एस्ट्रोनॉट जो हैं उनको मतलब जो मिशन भेजा गया है वो इसको क्या बोला गया है, एक्सपेडिशन 65। और ये बेसिकली क्या कर रहे हैं वहाँ पे दोस्तों ध्यान रखना, ये छः महीने के लिए वहाँ पे रुकेंगे जो जाएंगे पर्सन्स, और इसके अलावा microgravity में जो एक्सपेरिमेंट्स चल रहे हैं उन पे एक्सपेरिमेंट किए जाएंगे। अब microgravity में स्टडीज़ बहुत तरह की होती हैं दोस्तों, जैसे आग का आप देखिए, आग वहाँ पे जल सकती है, नहीं जल सकती है, पानी का फ्लूइडिटी और विस्कोसिटी का क्या-क्या चेंजेस हो सकता है। इसके अलावा फूड फिजियोलॉजी जो कि कैसे हमारी बॉडी को असर करेगी, ठीक है, इससे क्या होगा, हमारी डाइट इंप्रूव करेंगे तो फिर इम्यून फंक्शन कैसे चेंज होता है। तो ये सारी चीज़ें microgravity में करने से हमें बहुत सारे डिफरेंट रिजल्ट मिलते हैं। और ये चीज़ हमें कई बार हो सकता है ऐसी भी हेल्प करे जब हम फ्यूचर में मार्स को कॉलोनाइज करने की कोशिश करें। उसके अलावा मैं आपको पहले भी एक बार वीडियो में बता चुका हूँ कि क्या कहते हैं, जब हम स्पेस में ऐसे एक्सपेरिमेंट्स करते हैं तो बहुत सारी ऐसी टेक्नोलॉजीज है जिनको अर्थ पर रेप्लिकेट करके हम बहुत छोटी-छोटी बट बेहद इंपॉर्टेंट, आ, चीज़ों के में मदद करते हैं। फॉर एग्जांपल आप देखिए, जो हमारा आरओ है, जो वाटर ड्रिंकिंग वाटर की प्रॉब्लम है, ठीक है, वेस्ट डिस्पोजल की प्रॉब्लम है, ये सारी की सारी हमारी कई बार स्पेस टेक्नोलॉजी से आती है, ठीक है। इसीलिए आप देखिएगा ISRO का आउटरीच प्रोग्राम भी जो है, जो लोगों की, कॉमन लोगों की हेल्प करने के लिए है, वो भी अपने आप में बहुत नायाब रहता है और they do help. BARC का भी देखिए एक से एक प्रोग्राम चलाती है, BARC and ISRO दोनों का ही देखिएगा तो जो कॉमन मैन के लिए उनका कॉन्ट्रीब्यूशन है that is way too high. Scientific arena में जहां वो काम कर रहे हैं atomic science and space science में, इसमें तो है ही है, इसके अलावा कॉमन मैन के लिए जो day to day life technologies हैं इसमें भी है, ठीक है। चलिए, इसके अलावा गट माइक्रोबायोम की भी स्टडी कर रहे हैं। गट मतलब आपका जो इंटेस्टाइन होता है, ठीक है, जो इंटेस्टाइन होता है उसमें भी एक माइक्रोबायोम है, वहाँ बहुत सारे बैक्टीरियाज रहते हैं और वही आपकी कहते हैं डाइजेशन एंड अदर थिंग्स में हेल्प करते हैं, ठीक है। How those improvements can help crews to adapt to space flight. तो क्रूज को स्पेस फ्लाइट में मदद कैसे हो सकती है, उनके गट को एडजस्ट करना, मतलब बेसिकली उनकी डाइटरी हैबिट को कैसे रखा जाए कि उनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग रहे, उनकी फिजियोलॉजी स्ट्रांग रहे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है आपको वहाँ स्पेस में microgravity है, आपके जो ज्वाइंट्स हैं वो लूज पड़ने लगते हैं। क्यों? क्योंकि देखो मैं खड़ा हूँ यहाँ पे, मेरी बॉडी के ऊपर एक वजन पड़ रहा है, वेट पड़ रहा है, स्पेस में वेटलेसनेस की स्थिति आती है तो मेरे बोन बहुत तेजी से डिग्रेड करने लगेंगे, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें बहुत प्रॉब्लम कर सकती हैं और इसीलिए जब वहाँ से वापस लेके आते हैं तो सडनली उनको बहुत ज़्यादा वेट महसूस होता है, वो सडनली खड़े भी नहीं हो सकते, ठीक है। तो इसीलिए रेगुलर उनको एक्सरसाइज करवाई जाती है वहाँ पे। उस एक्सरसाइज के लिए एक अलग से ट्रेडमिल बनाई जाती है जिसमें उनके ऊपर स्ट्रैप्स रहते हैं ताकि उनको वजन फील हो, ठीक है। चलिए देखिए, the central focus during this time will be to continue a series of tissue chip in space studies. ध्यान रखना, टिश्यू चिप पे स्टडी करें। अब देखो टिश्यू चिप के हो सकता है आप इलेक्ट्रॉनिक्स से कंफ्यूज कर जाओ या इधर उधर कुछ और सोच लो, बट टिश्यू चिप ध्यान रखना दोस्तों, चिप्स से कोई लेना देना नहीं है। बेसिकली टिश्यूज, छोटे छोटे टिश्यूज को के टुकड़े वो स्पेस में भेज रहे हैं, उनको हेल्प कर रहे हैं ग्रो करने में वहाँ पे, ठीक है। तो इसमें क्या हो रहा है, there are small models of human organs. ध्यान रखना वो छोटे छोटे मॉडल्स किसके हैं, ह्यूमन ऑर्गन्स के, जिसमें बहुत सारे सेल टाइप्स होते हैं, ठीक है। और इसके कारण क्या होता है, ये ह्यूमन बॉडी की तरह सिमिलरली एक्ट करते हैं। अब ये देखो, according to NASA these chips can potentially speed up the process of identifying safe and effective drugs and vaccine. तो ये ध्यान रखना, टिश्यू चिप का मेन काम क्या है, आपका ड्रग एंड वैक्सीन्स को तेजी से तेजी से प्रोड्यूस करना, ठीक है, टेस्ट सब्जेक्ट क्रिएट करना, सो that कि हम ये जज कर पाएं कि किसी वैक्सीन या किसी ड्रग का ह्यूमन बॉडी पे किस तरह से और कितना असर हो सकता है, ठीक है। चलो अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट जो बेसिकली एक तरह से मैकेनिज्म है, बेसिकली कहना चाहिए, how CrewDragon spacecraft returns to earth, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपका फ्लोरिडा से हम ऊपर भेजेंगे इसको, ठीक है। ये अपना ISS में गया CrewDragon, और CrewDragon जाकर के ISS से अटैच हो गया। जब अटैच हो गया तो फिर जो क्रू की स्वैपिंग थी, ठीक है, क्रू चेंज की प्रोसेस थी, वो कंप्लीट करी जाएगी, क्रू रोटेशन प्रोसेस कंप्लीट करी जाएगी। उसके बाद CrewDragon जो है ये आपका ISS से डिटैच हो जाएगा। जैसे ही डिटैच होगा तो इसका एक ट्रंक सेक्शन आप देख सकते हैं यहाँ छोटा सा, तो ये जो है ये अलग होकर के अपना लोअर अर्थ ऑर्बिट में घूम घूम के वहीं पे जल जाएगा। जो बचेगा क्या, आगे का पॉड बचेगा, जो आगे का पॉड है, ठीक है। ये 15 मिनट तक बेसिकली आपका डी ऑर्बिट करके, मतलब उसको लोअर अर्थ ऑर्बिट से भी नीचे लेके आएंगे ताकि वो फॉल में आ जाए, फ्री फॉल में आ जाए, ठीक है। तो इसमें थ्रस्टर्स का हमें यूज़ करना पड़ेगा, इसमें क्या करना पड़ेगा, थ्रस्टर्स का यूज़ करना पड़ेगा ताकि वो नीचे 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 जितना हो सके आ सके, ठीक है। अब देखो दोस्तों, जब ये नीचे आएगा तो इसमें भी बर्निंग प्रोसेस होगी। बर्निंग प्रोसेस में सोचो दोस्तों, जब ये फ्री फॉल में होगा तो इस स्पेसक्राफ्ट में करीब करीब 1600 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा बर्निंग होती है। आप चाहें तो इसका यूट्यूब एनिमेशन भी देख सकते हैं, बहुत सारे एनिमेशन अवेलेबल हैं, ठीक है। तो सोचो 1600 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर इसमें यूज़ होगा। इसमें एरोफोम या एरोजेल यूज़ की जाती है कई बार, ताकि जो हीट बाहर की है वो अंदर तक ना आए, है ना। और इसके बाद एक सर्टेन हाइट पहुंचने के बाद ये क्या करेगा, अलग-अलग जगह से पैराशूट डिप्लॉय करके सॉफ्ट लैंडिंग करेगा। किसमें, आपका अटलांटिक सी में, फ्लोरिडा से कुछ दूर, 450 किलोमीटर दूर, 450 kilometre off the coast of Florida. समझ में आया कैसे CrewDragon लेकर के जाएगा और लेकर के वापस आ जाएगा, ठीक है। अब देखो ISS के बारे में कुछ फैक्ट्स जान लो। हो सकता है आपसे Crew-2 Mission के बारे में पूछने के बजाय ISS पे सवाल पूछ ले, क्योंकि बेसिक्स हमेशा से यूपीएससी का फेवरेट रहा है, ठीक है। ISS is a modular space station habitable artificial satellite in low earth orbit. I hope समझ में आ रहा है आपको। मॉड्यूलर स्पेस स्टेशन है बेसिकली, जिसको हमने हैबिटेबल बना रखा है, ठीक है, और ये एक तरह का आर्टिफिशियल सैटेलाइट है, ठीक है। It is multinational collaborative project involving 5 participating space agency. 5 space agency है दोस्तों, कौन कौन सी है ध्यान दीजिए, NASA, Roscosmos, JAXA, ESA and CSA।
ठीक है, तो ध्यान दो कौन सी कंट्री का कौन सा स्पेस एजेंसी है। चाइना अपना खुद का इंडिपेंडेंट बनाना चाह रहा है और इंडिया भी कोशिश कर रहा है कि हम अपना खुद का फ्यूचर में स्टैब्लिश करें। ऑल्दो इंडिया ने अभी राइट नाउ अपना कुछ ऐसा डिक्लेयर नहीं किया है, लेकिन चाइना ने छोटे-छोटे पीसेस भेज करके उनको असेंबल करवाना चालू करवा दिया है। ठीक है, हम अभी भी ग-, गगनयान कर रहे हैं जो कि अपनी प्रिलिमिनरी स्टेज में है, और इसी का गगनयान का फ्यूचर जो स्टेज होगा that will be our own Indian space station. ठीक है, the ownership and the use of space station established by intergovernmental treaties and agreements. ध्यान रखना इसकी जो ओनरशिप एंड बाकी जो भी रिसर्च एक्सपेरिमेंट जो कुछ भी चलता है ये सारे इंटरगवर्नमेंटल ट्रीटी एंड एग्रीमेंट्स के हिसाब से चलते हैं। The station serves micro as a microgravity and space environment research laboratory. तो यहाँ पे बहुत सारे रिसर्च चलते हैं दोस्तों, हमेशा चलते रहते हैं। इस पर बहुत सारे डेडिकेटेड चैनल भी है, इवन नासा खुद भी रिवील करती रहती है। तो प्लीज़ जाएं वहाँ पे, अगर आपका इंटरेस्ट है तो देखें। बट मुझे नहीं लगता कि अभी यूपीएससी के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। टिश्यू चिप का एक ध्यान रख लेना, क्योंकि जो Crew-2 Mission जा रहा है वो टिश्यू चिप का, आ, एक्सपेरिमेंट करेगा। ठीक है, in this scientific research is conducted in astrobiology, astronomy, meteorology, physics and other fields. तो दोस्तों ऑलमोस्ट जहां भी हो सकता है वहां हम रिसर्च करते हैं यहाँ पे। The ISS is suited for testing the spacecraft systems and equipments required for possible future long duration mission to Moon and Mars. मैंने पहले ही बताया दोस्तों कि जब हम ये microgravity के एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं तो हम ये चीज़ देखने की कोशिश कर रहे हैं कि microgravity में चीज़ें कैसे काम करती हैं, उसको धरती पे कैसे अप्लाई किया जाता है। और साथ ही साथ जब हम एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल जाएंगे, सपोज करो कभी मून पे जाएंगे, कभी मार्स पे जाएंगे, तो वहाँ पे हमारी सर्वाइवल के लिए हम क्या कर सकते हैं। ठीक है, it is expected to operate till 2030। ध्यान रखना 2030 तक ये ऑपरेट करेगा। चलिए अब बारी है आपके सवाल की, तो सवाल देखते हैं। सबसे पहले पहला स्टेटमेंट क्या कहता है, Crew-2 Mission is the first SpaceX mission to transport JAXA and ESA astronauts to ISS। दोस्तों ये स्टेटमेंट सही है, क्यों? क्योंकि ऑल्दो ये स्पेसएक्स का दूसरा मिशन है, स्पेसएक्स का दूसरा मिशन है, स्टिल JAXA एंड ESA के Astronauts को ट्रांसपोर्ट करने के लिए पहला मिशन है। ठीक है, तो ध्यान रखना it is second SpaceX mission in overall but first mission which will transport JAXA and ESA crew. ठीक है, Tissue chip experiments are being carried out at ISS to learn how microbots can function. नहीं दोस्तों, आप सभी को पता है हमारे ऑर्गन्स कैसे काम करेंगे इसकी microgravity में, या उसको कैसे इंप्रोवाइज किया जा सकता है इसके ऊपर, और इवन स्पेसिफिकली ड्रग डिलीवरी, ठीक है, ड्रग डिलीवरी एंड वैक्सीन हमारे ऑर्गन्स पे कैसे काम करती है, ये चीज़ चेक करने के लिए हम इस टिश्यू चिप एक्सपेरिमेंट को कंटिन्यू कर रहे हैं। आई होप सो आपको समझ में आया है। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, आप खुद बताइए। इसका आंसर हो जाएगा ए, पहला ही केवल करेक्ट है। ठीक है, आई होप दोस्तों आपको लेक्चर पसंद आया है। पसंद आया है तो please do like us, subscribe us और साथ ही साथ शेयर करना ना भूलें। आपका कोई भी डाउट है तो please do comment in the comment section below. चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में। Till then thank you and bye bye.